Hello students, welcome to Unlock G S Academy. ये है आपकी मास सीरीज जिसपे हम UPSC Mains के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते हैं। ये सेशन है आपका वीक सेकंड का फर्स्ट सेशन, जिसके अंतर्गत हम जीएस पेपर वन के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। इस सेशन में हम तीन क्वेश्चन प्रैक्टिस करने वाले हैं, जिसमें से एक क्वेश्चन रहेगा आर्ट एंड कल्चर सेक्शन से, एक क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे इंडियन सोसाइटी खंड से और एक क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे मॉडर्न इंडिया सेक्शन से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का इंपॉर्टेंट सेशन। ये जो क्वेश्चन है आपका मॉडर्न इंडिया सेक्शन से है, जिसके अंतर्गत आपसे पूछा गया है कि होम रूल आंदोलन में निश्चित रूप से कुछ सीमाएं थी, लेकिन इसने राष्ट्रीय आंदोलन पर इसका ठोस और गहरा प्रभाव पड़ा और इसने देश की स्थिति को बदल दिया। इस बात का आपको विश्लेषण करना है ढाई सौ शब्दों में। तो इसमें सबसे पहले आपको होम रूल आंदोलन के बारे में बताना है, फिर आपको ये बताना है कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में इसका क्या प्रभाव पड़ा और इसकी कुछ सीमाओं के बारे में भी आपको इसके अंतर्गत चर्चा करनी है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के हमारी वही अप्रोच रहेगी। सबसे पहले हम इसके इंट्रोडक्शन से इसकी शुरुआत करेंगे, फिर इसकी संरचना या बॉडी का निर्माण करेंगे, फिर निष्कर्ष के साथ इस क्वेश्चन को एंड करेंगे। अगर हम बात करें इस क्वेश्चन के इंट्रोडक्शन के बारे में, तो जो होम रूल आंदोलन था ये प्रथम विश्व युद्ध के लिए अधिक प्रभावी तरीके से भारतीय प्रतिक्रिया थी और जहां पर पहले से ही जो उच्च कराधान था और जो कीमतों का स्तर आसमान छू रहा था, तो उसमें युद्ध हुआ तो उसके समय इन पर काफी ज्यादा बोझ बढ़ गया। तो इस कारण से ये जो होम रूल आंदोलन था वह भारतीय प्रतिक्रिया के फलस्वरूप ये दिखाई दिया। इसके अलावा जो तिलक और एनी बेसेंट के नेतृत्व में दो भारतीय होम रूल लीग का आयोजन किया गया। इसके साथ ही इसमें जो लीग अभियान का उद्देश्य था कि आम आदमी को सुशासन के रूप में गृह शासन का संदेश दिया जा सके, तो इस तरीके से होम रूल लीग के बारे में बताकर इस क्वेश्चन की स्टार्टिंग की जा सकती है। इसके बाद अगर हम बात करें होम रूल आंदोलन का प्रमुख योगदान क्या रहा भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन पर, तो लीग ने प्रदर्शन एवं आंदोलन आयोजित किए, कई सारी जनसभाएं आयोजित की जो कि नेताओं के द्वारा इसमें उग्र भाषण भी दिए गए और देश के भीतर इसने हलचल पैदा कर दी और अंग्रेजों को इस हद तक इन्होंने डरा दिया कि उन्नीस सौ सत्रह में एनी बेसेंट को गिरफ्तार करना पड़ा। इसके अलावा कांग्रेस पार्टी के विपरीत ये पूरे वर्ष कार्य करती थी और जो आंदोलन था बहुत सारे शिक्षित भारतीयों से भारी समर्थन इसको हासिल हुआ। उन्नीस सौ सत्रह में दोनों लीग में लगभग चालीस हजार सदस्य शामिल थे। इसके साथ ही इसमें कांग्रेस एवं मुस्लिम लीग के कई सदस्य शामिल थे, जिसके अंतर्गत Mohammad Ali Jinnah, Joseph Baptista, G S Kharpade और सर एस सुब्रमण्यम अय्यर जैसे ख्याति प्राप्त लोग इसके अंतर्गत शामिल थे। इसके साथ ही इसमें आंदोलन में जो नरमपंथी और जो उग्रवादियों के बीच में सूरत स्प्लिट हुआ था, तो इस आंदोलन के समय वे एक दूसरे के नजदीक आए। इसके साथ ही जो मुस्लिम लीग के कुछ समय के लिए इसने एकजुट करने का प्रयास किया। इसके साथ ही देश के अधिक क्षेत्रों में इसने राजनीतिक चेतना का प्रसार किया और इस आंदोलन के प्रतिक्रिया स्वरूप ही उन्नीस सौ सत्रह की जो मॉन्टेग्यू घोषणा थी उसको ब्रिटिश सरकार को करना पड़ा, जिसके अंतर्गत उन्होंने कहा कि सरकार में अधिक भारतीयों को शामिल किया जाएगा, जो स्वशासी संस्थाएं हैं उनका विकास किया जाएगा और भारत में जिम्मेदार सरकारों का इसके अंतर्गत एहसास करवाया जाएगा।
इसके साथ ही इसमें अगस्त घोषणा भी की गई, जिसमें ये कहा गया कि जो गृह शासन की जो मांग को अब राजद्रोह नहीं माना जाएगा। तो इसमें ये हमने बात की जो होम रूल लीग आंदोलन का योगदान रहा भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के अंतर्गत। इसके बाद अगर हम बात करें तो ये जो आंदोलन था इसके कमजोर होने के कारणों के बारे में, तो ये एक जन आंदोलन नहीं था, इसमें शिक्षित एवं कॉलेज छात्रों तक ही ये सीमित रहा। इसके अलावा लीग को दक्षिण भारत के जो मुसलमान थे, एंग्लो इंडियंस और जो गैर ब्राह्मण थे, उनके बीच में समर्थन इस लीग को नहीं मिला, क्योंकि इसके अंतर्गत उन्हें ये लगा कि जो होम रूल लीग का जो मतलब होगा उसका मतलब ये होगा कि उच्च जाति के जो हिंदू हैं उनके बहुमत का शासन इसके अंतर्गत होगा, तो इस कारण से उनके द्वारा इस लीग को समर्थन नहीं किया गया। इसके साथ ही जो कई नरमपंथी सरकार के सुधारों के आश्वासन से संतुष्ट हो गए, जैसे कि मांटेग्यू घोषणा की थी तो उससे वे संतुष्ट हुए, जिससे आंदोलन आगे नहीं बढ़ सका। इसके अलावा एनी बेसेंट सरकार की बात से संतुष्ट एवं होम रूल लीग आंदोलन के बीच में झूलती रही, तो इससे एक पर निर्णय के अभाव में इस आंदोलन को आगे नहीं बढ़ा सकी। इसके साथ ही तिलक को सितंबर उन्नीस सौ अठारह में ब्रिटिश पत्रकार और जो इंडियन अनरेस्ट के लेखक थे वैलेंटाइन सिरोल, तो उनके खिलाफ मानहानि का मुकदमा चलाने के लिए इंग्लैंड जाना पड़ा। इसके साथ ही सरकार ने आंदोलनकारियों पर अंकुश लगाने के लिए भारत रक्षा अधिनियम उन्नीस सौ पंद्रह का उपयोग किया। साथ ही साथ छात्रों को होम रूल लीग की बैठकों से भाग लेने से प्रतिबंधित कर दिया गया। तिलक पर जो मुकदमा चलाया गया, पंजाब एवं दिल्ली में उनके प्रवेश को प्रतिबंधित इसके अंतर्गत करवा दिया गया था। इसके साथ ही उन्नीस सौ दस के जो भारतीय प्रेस अधिनियम से प्रतिबंध भी इसमें लगा दिए गए। इसके अलावा अगर हम बात करें तो इसमें जो तिलक की अनुपस्थिति और जो बेसेंट की लोगों के नेतृत्व करने में असमर्थता के कारण ये आंदोलन विफल हो गया। इसके साथ ही युद्ध के बाद महात्मा गांधी को जनता के नेता के रूप में प्रमुखता मिल गई और उन्नीस सौ बीस में होम रूल लीग का कांग्रेस में विलय कर दिया गया। तो ये बात की हमने आंदोलन के कमजोर होने के कारणों के बारे में। इसके बाद अगर हम बात करें होम रूल लीग के उद्देश्य के बारे में, तो इसका उद्देश्य था कि भारत में स्वशासन प्राप्त करना और जो स्वशासन के लिए राजनीतिक शिक्षा और उसकी जो चर्चा है उसको इसमें बढ़ावा देना। इसके अलावा सरकार के दमन के खिलाफ बोलने के लिए भारतीयों में विश्वास पैदा करना, सरकार से भारतीयों के लिए बड़े राजनीतिक प्रतिनिधित्व की मांग इसके द्वारा करने का उद्देश्य था। इसके अलावा कांग्रेस पार्टी के जो सिद्धांत थे उनको बनाते हुए राजनीतिक गतिविधियों को पुनर्जीवित करना भी इसका उद्देश्य के अंतर्गत शामिल था। इसके साथ ही अगर हम बात करें इस क्वेश्चन के निष्कर्ष के बारे में, तो इसने राष्ट्रीय आंदोलन को एक नया आयाम एवं तात्कालिकता प्रदान की और इसने युद्ध के वर्षों में जो राजनीतिक गतिविधियों को चलाने में ये सफल रहा। जैसे कि उन्नीस सौ सोलह में जो लखनऊ संधि की गई थी, जिसके अंतर्गत जो मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच में समझौता हुआ, साथ ही साथ जो उदारवादी और जो उग्रवादी गुट था उनके बीच में भी ये समझौता करवाने में कामयाब रहा। तो ये क्वेश्चन हमने डिस्कस किया जीएस पेपर वन के मॉडर्न इंडिया सेक्शन से। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका जीएस पेपर वन के इंडियन सोसाइटी खंड से।
जिसके अंतर्गत आपसे पूछा गया है कि हमारे देश में महिलाओं का आर्थिक सशक्तिकरण अनिवार्य रूप से उनके सामाजिक सशक्तिकरण में तब्दील नहीं होता है, इस बात का आपको आलोचनात्मक परीक्षण करना है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको ढाई सौ शब्दों में देना है, जिसमें आपको बताना है कि महिलाओं के आर्थिक सशक्तिकरण के बारे में, साथ ही साथ ये आपको बताना है कि उनका जो सामाजिक सशक्तिकरण है वह आर्थिक सशक्तिकरण उनके सामाजिक सशक्तिकरण में परिवर्तित क्यों नहीं होता। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की हमारी वही अप्रोच रहेगी। अगर हम बात करें इस क्वेश्चन के इंट्रोडक्शन के बारे में, तो जो महिला सशक्तिकरण है उसे आर्थिक रूप से स्वतंत्र, आत्मनिर्भर और सकारात्मक सम्मान के साथ सक्षम बनाना महिला सशक्तिकरण कहलाता है, ताकि वे किसी भी स्थिति का सामना उसके अंतर्गत कर सके। लेकिन जो हमारा समाज है उसके जो रीति रिवाज हैं, पुरुषों की जो बढ़ती आय है और नौकरी के अंतर्गत जो लिंग आधारित भेदभाव किए जाते हैं, जिसके कारण से उनका जो आर्थिक सशक्तिकरण है वह सामाजिक सशक्तिकरण में परिवर्तित नहीं हो पाता। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन की स्टार्टिंग की जा सकती है। इसके बाद अगर हम बात करें इनमें आर्थिक उत्थान एवं महिला सशक्तिकरण के बीच में संबंध की, तो जब आर्थिक मूल्य बढ़ता है तो उससे स्वतंत्रता एवं घरेलू शक्ति के रूप में उन्हें सशक्तता मिलती है। इसके अलावा घर के भीतर एवं बाहर महिलाओं की आर्थिक शक्ति से उनके जेंडर संबंधों में भी फर्क देखा जाता है। और जो आर्थिक विकास है और जो महिला सशक्तिकरण है, इनके बीच में द्विपक्षीय संबंध देखा जाता है, जिसे विकास के घटकों तक महिलाओं की जो क्षमता में सुधार के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। और विशेष रूप से अगर हम बात करें तो इसमें स्वास्थ्य के क्षेत्र में शिक्षा, कमाई के अवसर, अधिकार एवं राजनीतिक भागीदारी में उनकी सशक्तता देखने को मिलती है। तो ये बात की हमने आर्थिक उत्थान एवं महिला सशक्तिकरण के बीच में संबंध के बारे में। इसके बाद अगर हम बात करें तो जो आर्थिक सशक्तिकरण होता है वह सामाजिक सशक्तिकरण में परिवर्तित नहीं हो पाता। तो इसके कारणों के बारे में अगर हम बात करें तो जो मैकिन्से ग्लोबल अध्ययन के अनुसार भारत दो हज़ार पच्चीस तक अपने जी डी पी में लगभग सोलह से साठ परसेंट तक वृद्धि कर सकता है यदि महिलाओं को पुरुष के बराबर आर्थिक गतिविधियों में पार्टिसिपेशन हो जाए। इसके अलावा इसके पीछे अगर हम बात करें तीन प्रमुख कारकों की, तो जिन्होंने महिलाओं की भूमिका को सीमित कर रखा है, तो उसमें सबसे पहले है समाज में मजबूत लिंग भेदभाव का होना, पुरुषों की आय में वृद्धि होना और महिलाओं के लिए जो गुणवत्तापूर्ण जो रोजगार के जो संबंध हैं उसमें कमी देखने को मिलती है। इसके अलावा उनकी जो आर्थिक नहीं बल्कि सामाजिक एवं राजनीतिक भागीदारी भी इसके अंतर्गत कम देखने को मिलती है, जिससे कि उनका जो आर्थिक सशक्तिकरण है वह सामाजिक सशक्तिकरण में परिवर्तित नहीं हो पाता। इसके साथ ही अगर हम बात करें तो इसमें कई और समस्याएं हैं जो कि सशक्तिकरण में बाधा उत्पन्न करती हैं, जिसके अंतर्गत जो महिलाओं के खिलाफ अपराध हैं उनकी गतिशीलता को ये बाधित करते हैं। इसके अलावा दो हज़ार सात से दो हज़ार सोलह के बीच में अगर हम बात करें एन सी आर बी के आंकड़ों के अनुसार जो महिला अपराध हैं उसमें तिरासी परसेंट वृद्धि देखी गई है। इसके अलावा थॉमसन रॉयटर्स जो फाउंडेशन के सर्वे के अनुसार भारत में महिलाओं के लिए जो सबसे खतरनाक देश है उसको भारत में बताया गया है। इसके अलावा जो मीटू आंदोलन है, ज़्यादातर जो महिलाएं हैं नौकरी खोने के डर से अपने खिलाफ जो यौन उत्पीड़न पर वह चुप इसके अंतर्गत रही। तो जो महिलाओं के प्रति जो अपराध है वह भी एक तरीके से उनके सशक्तिकरण में बाधा उत्पन्न करते हैं। इसके साथ ही जो अगर हम बात करें अन्य सामाजिक बाधाओं की, तो इसमें जो विवाहित महिलाएं होती हैं उनको कई धर्मों एवं संस्कृतियों में काम करने की अनुमति नहीं दी जाती और जो पितृसत्तात्मक जो समाज है यानी कि जो हमारी पैट्रियार्कल सोसाइटी है वह अवरोध महिलाओं को काम करने से रोकती है। इसके साथ ही अगर हम बात करें अन्य समस्याओं की, तो इसमें सामाजिक बाधाएं हैं, क्योंकि जो विवाहित महिलाएं होती हैं कई धर्मों एवं संस्कृतियों के अंतर्गत उन्हें काम करने की अनुमति नहीं होती। इसके साथ ही जो हमारा समाज है पैट्रियार्कल समाज है जो कि अवरोध उत्पन्न करता है महिलाओं के काम करने के लिए। इसके अलावा जो हमारा पब्लिक अफेयर सेंटर है जो कि दिल्ली में अगर हम बात करें तो हजार में से लगभग एक सौ छियानवे जो महिला कर्मचारी इसके अंतर्गत है। जबकि अगर हम बात करें नागालैंड के समाज की जो कि एक मैट्रियार्कल समाज है, उसमें हजार में से पाँच सौ महिलाएं वहां पर काम करती हैं। तो इससे ये प्रूव होता है कि समाज के जो वैल्यूज होती हैं वह किस तरीके से उनका जो सामाजिक सशक्तिकरण होता है तो उससे वह उनके आर्थिक सशक्तिकरण में परिवर्तित हो सकता है। इसके साथ ही अगर हम बात करें अन्य समस्याओं की, तो इसमें अवैतनिक जो देखभाल है वह भी इनके लिए समस्या क्रिएट करती है, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्रों में अगर हम बात करें तो वहां पे पीने के पानी के लिए या रसोई गैस जैसी बुनियादी सुविधाओं की कमी होती है, जिससे महिलाओं को इसमें कई ज्यादा मशक्कत करनी पड़ती है। इसके अलावा परिवारों में निश्चित जो जेंडर भूमिकाएं निर्धारित की जाती हैं समाज के द्वारा, तो उन्हें कैरियर एवं घर कार्य के बीच में से अपने घर कार्य को प्राथमिकता देनी पड़ती है। इसके अलावा भारत में जो पितृत्व अवकाश और लैंगिक शिक्षा का मुख्य धारा में लाने की अवधारणा अभी हमें मीलों दूर देखने को मिलती है। इसके साथ ही अगर हम बात करें तो जो समान कार्य के लिए असमान वेतन उनको दिया जाता है, अगर हम बात करें दो हज़ार अठारह की रिपोर्ट के अनुसार तो उनमें जो मजदूरी अंतर है, जो वेजेस का डिफरेंसेस है, वह तीस परसेंट तक दोनों के बीच में रहता है। इसके अलावा महिलाओं के पास समान उत्तराधिकार और जो अधिकारों का अभाव उनके लिए देखने को मिलता है। साथ ही साथ अनौपचारिक क्षेत्र में आर्थिक रूप से जो महिला सक्रियता से वह कई लाभों से वह वंचित हो जाती है। तो ये बात की हमने कई सारी समस्याओं की जो कि उनके आर्थिक सशक्तिकरण में बाधा उत्पन्न करती हैं। इसके बाद अगर हम बात करें इसमें वे फॉरवर्ड की, तो जो कानूनों का क्रियान्वयन है जैसे कि कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न निषेध अधिनियम दो हज़ार तेरह, मातृत्व लाभ जो अधिनियम है उसके अंतर्गत हमें उसको ठीक तरीके से क्रियान्वित करने की जरूरत है। इसके अलावा परिवार एवं स्कूलों एवं कार्यस्थल पर लिंग संवेदीकरण शिक्षा उनको दी जानी चाहिए। महिलाओं को रोजगार में कंपनियों को प्रोत्साहन किया जाना चाहिए। इसके साथ ही जो पैटर्निटी लीव का जो कॉन्सेप्ट है इसको इंट्रोड्यूस किए जाने की जरूरत है। हालांकि कई कंपनियों के द्वारा इसको लागू किया गया है, लेकिन इसको बृहद स्तर पर किए जाने की जरूरत है। इसके अलावा कड़े कानून द्वारा जो लिंग मजदूरी अंतर है, जैसे कि अभी हमने बात की थी तीस परसेंट जो अंतर हमें देखने को मिलता है, तो उसको रिड्यूस किए जाने की आवश्यकता है और जो नौकरियों को जो औपचारिकरण है उसको बढ़ावा दिए जाना चाहिए। लेकिन जब तक औपचारिकरण पूरी तरीके से नहीं किया जा सकता तो तब तक अनौपचारिक क्षेत्र में ही महिलाओं को लाभ प्रदान किए जाने चाहिए। इसके साथ ही अगर हम बात करें तो जो लैंगिक अधिकार हैं और जो न्याय के मुद्दों को संबोधित करने के लिए आर्थिक लाभ समय की मांग है। इसके साथ ही हमारे विकास के डिजाइन में महिलाओं की भागीदारी होना चाहिए, उनके विकास के परिणाम पर वह आधारित होने चाहिए। इसके अलावा समाज में बदलाव एवं जो राजनीतिक भागीदारी है महिलाओं की उसके अंतर्गत बढ़ाई जानी चाहिए, जिससे महिलाओं का तो सशक्तिकरण होगा ही, साथ ही साथ अल्टीमेट रूप से समाज का भी विकास इसके अंतर्गत सुनिश्चित हो पाएगा। तो ये क्वेश्चन हमने डिस्कस किया जीएस पेपर वन के इंडियन सोसाइटी खंड से। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका जीएस पेपर वन के आर्ट एंड कल्चर खंड से, जिसमें आपसे पूछा गया है कि भारत में सूफी और भक्ति आंदोलन की तुलना कीजिए, साथ ही साथ भक्ति आंदोलन के उद्भव के लिए कौन से कारक जिम्मेदार थे उसके बारे में भी चर्चा कीजिए। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको ढाई सौ शब्दों में देना है, जिसमें आपको ये बताना है कि सूफी और भक्ति आंदोलन के बीच में क्या क्या समानताएं और क्या क्या अंतर उनके बीच में विद्यमान थे। इसके साथ ही आपको भक्ति आंदोलन के उद्भव के लिए कौन कौन से कारक जिम्मेदार थे उसके बारे में भी इसके अंतर्गत चर्चा करनी है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की हमारी वही अप्रोच रहेगी। अगर हम बात करें इस क्वेश्चन के इंट्रोडक्शन के बारे में, तो ये जो भक्ति आंदोलन है उसकी शुरुआत नाइन्थ ए डी से मानी जाती है, जिसका उदय दक्षिण भारत में हुआ था। इसके अलावा सूफी आंदोलन था, इसकी जो शुरुआत हुई थी सेवन्थ ए डी के अंतर्गत हुई थी और इसकी जो शुरुआत हुई थी वह अरब प्रायद्वीप से मानी जाती है। इन्होंने पूरे भारतीय उपमहाद्वीप को अपने अधीन कर लिया, साथ ही साथ वह आम लोगों के बीच रहते और काम करते थे, उनसे उनके बीच में सामाजिक, धार्मिक एवं दार्शनिक संदेश वह वहां पर फैलाते थे। इसके साथ ही इन्होंने हिंदू और मुसलमानों के बीच में भाईचारा, प्रेम और दोस्ती स्थापित करने में भी काफी योगदान दिया। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन की स्टार्टिंग की जा सकती है। इसके बाद अगर हम बात करें तो जो भक्ति एवं सूफी आंदोलन के बीच में समानताओं के बारे में, तो इसमें जो सामाजिक धार्मिक आंदोलन था तो ये एक दोनों ही जो थे वह सामाजिक धार्मिक आंदोलन थे जिन्होंने कट्टरता का विरोध किया, साथ ही साथ इन्होंने अच्छे चरित्र एवं शुद्ध सोच पर जोर दिया। इसके साथ ही उनके द्वारा जो बनाया गया वातावरण था उसने भारत के सामाजिक, धार्मिक एवं राजनीतिक जीवन को प्रभावित किया और उनकी जो उदारवादी और नींव रखने साथ ही साथ स्थानीय भाषाओं को भी इन्होंने इम्प्रूव इसके अंतर्गत किया। इसके अलावा उच्च जातियों के जो आधिपत्य को उन्होंने चुनौती थी और जो निम्न जातियां थी उनको सम्मान प्राप्त कराने में उन्होंने मदद की। इसके साथ ही जो लोकप्रिय भाषा को उन्होंने अपनाया और एक ईश्वर की बात इनके द्वारा की गई। इसके साथ ही जो हिंदुओं एवं मुसलमानों के साथ इन्होंने समान व्यवहार किया। इसमें अमीर खुसरो के द्वारा ये कहा गया था कि हालांकि हिंदू धर्म मेरे जैसा नहीं है, लेकिन वह उन चीजों पर विश्वास करता है जिस पर मैं करता हूँ। इसके साथ ही अगर हम बात करें तो सूफियों ने सांप्रदायिक विभाजन को पाट दिया और जो भक्ति परंपरा थी उसने सह अस्तित्व के सिद्धांत को जोर दिया।
इसके साथ ही अकबर के द्वारा जो उदारवादी विचार थे इन्हीं आंदोलन की उपज थे और एक नई विश्व व्यवस्था बनाने का प्रयास इनके द्वारा किया गया जिसमें आध्यात्मिक आनंद ही एकमात्र अंतिम लक्ष्य होता है। इस तरीके के संदेश को इनके द्वारा प्रेषित किया गया। तो ये बात की हमने भक्ति एवं सूफी आंदोलन के बीच में समानताओं के बारे में। इसके बाद अगर हम बात करें इन दोनों के बीच में अंतर के बारे में, तो जो भक्ति आंदोलन की जो उत्पत्ति हुई थी वह नाइन्थ ए डी में हुई थी और ये हुई थी दक्षिण भारत से। लेकिन जो सूफी आंदोलन की जो उत्पत्ति हुई वह सेवन्थ ए डी में हुई, जो कि उत्पत्ति हुई थी अरब प्रायद्वीप से। इसके साथ ही जो भक्ति परंपरा थी उसमें धार्मिक भक्ति, गीतों एवं भजनों पर जोर दिया जाता था, जबकि जो सूफी लोग होते थे वह कव्वाली पर जोर देते थे। इसके साथ ही जो भक्ति परंपरा थी वह परमात्मा से सीधा भावनात्मक एवं बौद्धिक संबंध रखते थे, जबकि जो सूफी थे वे सादगी एवं तपस्या पर जोर देते थे। इसके अलावा दक्षिण भारत में जो पंद्रहवीं शताब्दी का पूरे भारत के अंतर्गत इसका प्रसार हुआ, जबकि जो सूफीज्म था वह कई महाद्वीपों तक ये फैल गया। तो इस तरीके से इन दोनों के बीच में कुछ अंतर बताए जा सकते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें तो भक्ति आंदोलन के उद्भव के कारकों के बारे में, तो इसमें दो कारक दिखाई पड़ते हैं, एक राजनीतिक और एक धार्मिक कारक इसके अंतर्गत दिखाई पड़ता है। अगर हम बात करें इसमें राजनीतिक कारक की, तो जो तुर्क विजय हुआ उससे पूर्व तो जो राजपूत ब्राह्मण गठबंधन था जिसके कारण सामाजिक धार्मिक परिवेश पर उनका प्रभुत्व देखा जाता था। लेकिन जैसे ही इसके अंतर्गत तुर्क विजय हुई तो जो राजपूत ब्राह्मण गठबंधन था वह इसके अंतर्गत कमजोर हुआ, जिन्होंने जाति विरोधी एवं ब्राह्मण विरोधी विचारधारा वाले जो गैर अनुरूपतावादी आंदोलन के विकास का मार्ग इनके द्वारा प्रशस्त किया गया, जिससे उत्तर भारत में एक नया एकेश्वरवादी आंदोलन एवं अन्य भक्ति आंदोलन के उदय का मार्ग प्रशस्त हुआ। और ये जो मध्यकालीन भारत के भक्ति आंदोलनों ने सामंती उत्पीड़न के खिलाफ आम लोगों की भावना का इसके अंतर्गत प्रतिनिधित्व किया। तो इस तरीके से जो भक्ति आंदोलन था उसके उद्भव की परंपरा इसके अंतर्गत विकसित हुई। तो ये बात की हमने इसमें राजनीतिक कारक के बारे में। इसके बाद अगर हम बात करें इसके धार्मिक कारक के बारे में, तो हिंदू समाज में कई सारी बुराइयां थी, जैसे कि जाति प्रथा की कठोरता थी, अनुष्ठान और धार्मिक प्रथाओं पर ज्यादा जोर दिया जाता था। इसके खिलाफ प्रतिकूल रवैया इनके द्वारा अपनाया गया और सरल धार्मिक पहचान इसके अंतर्गत स्थापित करने का प्रयास किया गया। इसके साथ ही इसके अंतर्गत धर्म की जटिलता थी, क्योंकि जो वेद उपनिषद का जो जटिल दर्शन था वह आम लोगों को समझ में नहीं आता था, उनके लिए काफी ज्यादा जटिल होता था। जबकि जो भक्ति मार्ग था वह काफी ज्यादा सरल और सुलभ था, जो कि सांसारिक जीवन से मुक्ति और इसमें भक्ति उनको आम लोगों तक काफी सरल तरीके से पहुंच सकती थी। इसके अलावा जो धार्मिक सुधारकों की भूमिका की अगर हम बात करें तो जो रामानुजाचार्य थे, रामानंद थे, कबीर थे, नानक, मीराबाई और जो तुलसीदास थे, वे भक्ति एवं प्रेम के सरलतम मार्ग को जनता के बीच में पहुंचाने में समर्थ रहे। इसके अलावा जो प्रतिद्वंदी जो धर्म की चुनौती थी, जैसे कि इस्लाम के प्रभाव ने हिंदू जनता में भय भर दिया और अपनी निराशा के कारण ये दूर करने के लिए इन्होंने भक्ति मार्ग को इसके अंतर्गत अपना लिया।
ये जो व्याख्या की गई थी वह आचार्य शुक्ल के द्वारा की गई थी। इसके अलावा सूफीवाद का जो प्रभाव था वह भी भक्ति आंदोलन के उद्भव का एक कारण इसके अंतर्गत बना। तो ये क्वेश्चन हमने डिस्कस किया जीएस पेपर वन के आर्ट एंड कल्चर सेक्शन से। इसी तरीके के सेशंस हम आपके बीच में लाते रहेंगे। कल हम आपके बीच में लाएंगे वीक सेकंड का सेकंड सेशन, जिसके अंतर्गत हम जीएस पेपर टू के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। इसकी जो हैंड रिटन नोट्स की जो पीडीएफ है आपको हमारे इस टेलीग्राम चैनल से मिल जाएगी। इसके साथ ही आप आंसर राइटिंग करते रहिए और आप जो क्वेश्चन लिखते हैं उसको हमारे कमेंट सेक्शन में पेस्ट कर सकते हैं, जिसका हम आपको एवेल्यूशन प्रोवाइड कराएंगे। Please stay tuned, subscribe the Unlock G S Academy. Thank you.